ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है Nutritional Assessment Methods। क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा nutritionandhealth वाले चैप्टर का अगला topic, that is nutritionalassessmentmethods। अब इससे पहले nutritionandhealth वाले चैप्टर में हमने बहुत सारे टॉपिक कर चुके हैं, जैसे हमने न्यूट्रिएंट्स पढ़ा था, उसके सोर्सेस पढ़े थे, डाइटरी फाइबर्स पढ़ा था, विटामिन्स पढ़ा था, उसकी डेफिशिएंसी से होने वाली अलग-अलग बीमारियां पढ़ी थी, फिर विटामिन ए पढ़ा था, उसकी डेफिशिएंसी वाला ज़ेरोप्थैल्मिया, प्रिवेंशन के लिए उसका प्रोग्राम, फिर विटामिन बी थ्री डेफिशिएंसी या पेलेग्रा पढ़ा था, ट्रेस एलिमेंट्स, डाइटरी ऑक्सीडेंट्स, फिर हमने पढ़ा था आयरन डेफिशिएंसी वाला न्यूट्रिशन एनीमिया, प्रिवेंशन के लिए एनीमिया मुक्त भारत, फिर हमने पढ़ा था आयोडीन, उसकी डेफिशिएंसी वाला आयोडीन डेफिशिएंसी डिसऑर्डर और उसका कंट्रोल प्रोग्राम, फिर हमने पढ़ा था फ्लोरीन, उसी के तहत हमने पढ़ा था एंडेमिक फ्लोरोसिस और उसी के अंदर हमने पढ़ा था नालकोंडा टेक्निक। फिर nutritionandhealth में हमने पढ़ा था जिंक, प्रोटीन असेसमेंट मेथड्स पढ़ी थी, दोनों क्वालिटी वाइज और क्वांटिटी वाइज, फिर लिमिटिंग अमाइनो एसिड और एसेंशियल अमाइनो एसिड भी उसी में पढ़ा था। उसके बाद हमने एनपीयू या नेट प्रोटीन यूटिलाइजेशन देखा था। फिर हमने एसेंशियल फैटी एसिड्स पढ़ा, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन हमने पढ़ी बैलेंस डाइट की, फिर हमने डाइटरी गोल्स पढ़ा, फिर हमने माल न्यूट्रिशन पढ़ा, उसके तहत हमने प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन या पीईएम पढ़ा था, और उसी के अंदर हमने पढ़ा था क्वाशियोरकर और मैरास्मस में डिफरेंस। ठीक, उसके बाद हमने पढ़ा था एनआरसी या न्यूट्रिशन रिहेबिलिटेशन सेंटर, और फिर उसके बाद हमने पढ़ा था न्यूट्रिशन फैक्टर्स जो कार्डियोवास्कुलर डिजीज को इफेक्ट करते हैं। ठीक, तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आप चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो प्लेलिस्ट में आप nutritionandhealth वाली प्लेलिस्ट खोलोगे तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा आज का topic, that is nutritionalassessmentmethods। अब Nutritionalassessmentmethods क्या है, इसमें हम करते क्या हैं, बट ऑब्वियसली न्यूट्रिशनल असेसमेंट मतलब हम लोगों का न्यूट्रिशनल स्टेटस को असेस करते हैं कि भाई लोगों के न्यूट्रिशनल स्टेटस को असेस कैसे करना है। मुख्यतः तो इसमें हम एक्चुअली लोगों का डाइटरी इंटेक देखते हैं। एक्चुअली आपको एक अलग से क्वेश्चन आता है कि भाई डाइट सर्वे क्या होता है। डाइट सर्वे कुछ नहीं होता है, डाइट सर्वे वही होता है कि हम असेस करते हैं लोगों का डाइटरी इंटेक और उससे हम असेस करते हैं उनका न्यूट्रिशनल स्टेटस, तो एक ही चीज है। ठीक, तो Nutritionalassessmentmethods में ना सबसे पहला सवाल आता है कौन-कौन सी अलग-अलग मेथड्स हैं जिससे आप लोगों का न्यूट्रिशनल स्टेटस चेक कर सकते हो कि भाई न्यूट्रिशनल स्टेटस लोगों का कैसा है, माल न्यूट्रिशन की तरफ जा रहे हैं कि नहीं, कुपोषण तो नहीं हो रहा है, किसी विटामिन या किसी न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी तो नहीं हो रही है। इन सबको चेक करने के लिए कौन-कौन सी मेथड्स होती हैं, वो है Nutritional Assessment Methods. अब वो कौन-कौन सी हैं, देखो पहले तो उनके नाम पता होने चाहिए, ठीक। तो सबसे पहले तो एंथ्रोपोमेट्री, भाई इसमें आप weight, height, mid upper arm circumference, ये सब कुछ देखोगे। अलग-अलग हम इनको समझेंगे अलग-अलग, अभी सिर्फ नाम। उसके बाद आता है कई बायोकेमिकल और लेबोरेटरी असेसमेंट मेथड्स होती हैं। लेबोरेटरी टेस्ट लगाते हैं हम, बायोकेमिकल टेस्ट लगाते हैं न्यूट्रिशन से रिलेटेड चीजों के, तो उसको भी सेकंड। थर्ड है केमिकल एग्जामिनेशन, क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हैं हम। क्लिनिकल एग्जामिनेशन में हम देखते हैं भाई साइन एंड सिम्टम्स तो कुछ नहीं मिल रहा है, जैसे ज़ेरोप्थैल्मिया में हमको क्या मिलता है, बिटर स्पॉट, तो वो तो नहीं मिल रहा है। गॉइटर वगैरह में हमको थायराइड ग्लैंड का एनलार्जमेंट मिलता है, वो सब तो नहीं। ये सब क्लिनिकल एग्जामिनेशन में हम करते हैं। डाइटरी इंटेक बहुत इंपॉर्टेंट है। डाइटरी इंटेक असेसमेंट में हम क्या करते हैं, हम जाके उनसे पूछते हैं कि भाई आपने पिछले 24 घंटे में क्या खाया था, या फिर उस दिन जो खाना बन रहा होता है उसको वे करते हैं, वजन लेते हैं, या जो बन चुका है उसका वजन लेते हैं। तो ये सब कुछ आएगा डाइटरी इंटेक असेसमेंट में। फिर आता है इकोलॉजिकल फैक्टर्स, आसपास के वातावरण को कैसे इफेक्ट करते हैं लोगों के न्यूट्रिशन स्टेटस को, वो सारे फैक्टर्स। फिर फंक्शनल इंडिकेटर्स, भाई बॉडी के अलग-अलग फंक्शंस जो होते हैं उनको असेस करने के लिए रिलेटेड टू न्यूट्रिशन हम इंडिकेटर्स होते हैं उनको असेस करते हैं, उनसे रिलेटेड टेस्ट लगाते हैं। और फिर वाइटल स्टैटिस्टिक्स, इसमें हम मॉर्बिडिटी और मोर्टेलिटी इंडिकेटर्स देखते हैं, ठीक। तो आ, ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं Nutritional Assessment Methods में। अब इसको याद कैसे करेंगे, तो Nutritional Assessment Methods को याद करने का सिंपल सा तरीका है A B C D E F V. तो A for anthropometric measures, B for biochemical और laboratory assessment, C for clinical examination, D for dietary intake assessment, E for ecological factors और एफ फॉर फंक्शनल इंडिकेटर्स। तो A B C D E F तो आपको याद हो गया, ठीक है। अब आखिरी में क्या आता है, आखिरी में आएगा V, V for vital statistics, और ये we actually अलग है, तो इसको याद कैसे करेंगे, तो देखो शुरुआत किससे की थी हमने, ए से, तो ए का उल्टा क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। तो ऐसे भी याद कर सकते हो कि भैया ए से शुरुआत की थी और वी से खत्म होगा, तो ऐसे आप याद कर सकते हो A B C D E F V, nutritional assessment methods, ठीक। तो ऐसे आप याद कर सकते हो Nutritional Assessment Methods को। अब एक एक को हम समझते हैं, ठीक। सबसे पहले आता है एंथ्रोपोमेट्री। एंथ्रोपोमेट्री में करेंगे क्या हम, एंथ्रोपोमेट्री में हम हाइट लेंगे, लेंथ लेंगे। अब बोलोगे यार ये हाइट ले रहे हैं, लेंथ ले रहे हैं, ये क्या है? तो याद है हमने पहले पढ़ा था जो हमारा ऑब्स पीडियाट्रिक्स एंड जेरियाट्रिक्स वाला चैप्टर था, उसमें ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में हमने पढ़ा था कि छोटे बच्चों की हम हाइट नहीं लेंथ नापते हैं, जबकि बड़े बच्चों की और एडल्ट्स की हम हाइट नापते हैं। तो लेंथ नापने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, लेंथ नापने के लिए, छोटे बच्चों की लेंथ नापने के लिए हम इन्फेंटोमीटर का इस्तेमाल करते हैं, जबकि बड़े बच्चों की या एडल्ट्स की हाइट नापने के लिए हम स्टेडियोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक, ये आप ऑब्स्टेट्रिक्स, पीडियाट्रिक्स एंड जेरियाट्रिक्स वाला चैप्टर खोलोगे, उसमें ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाला टॉपिक जो है उसका वीडियो देखोगे तो उसमें बहुत अच्छे से समझाया है मैंने इन्फेंटोमीटर क्या होता है, स्टेडियोमीटर क्या होता है, मजा आएगा उसको पढ़ने में, वहाँ जाके देख सकते हो। ठीक, तो ये हो गया, आपको हाइट नापनी है तो हाइट आप किससे नापते हो, ये दिख रहा है, ये है स्टेडियोमीटर, इससे नापते हो। जबकि छोटे बच्चे हैं तो आपको लेंथ नापनी है तो किससे नापते हो, इन्फेंटोमीटर से, तो ये इन्फेंटोमीटर होता है। ठीक, तो हाइट आपने नाप ली और लेंथ आपने देख ली। उसके बाद वेट, वजन अगर आपको लेना है तो देखो वेइंग मशीन तो होती है, ठीक है, लेकिन छोटे बच्चों का वजन नापने के लिए सॉल्टर स्केल का इस्तेमाल करते हैं। आप गए होगे ना आंगनवाड़ी सेंटर वगैरह गए होगे तो वहाँ पे आपको ऐसा ये लटका हुआ दिखता है, तो ये होता है आपका सॉल्टर स्केल। यहाँ पे ऐसे झूला बना रहता है, इसमें बच्चे को लटका दो तो यहाँ पे वो रीडिंग शो कर देता है, that is आपका सॉल्टर स्केल। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। हमने किसमें इसको डिस्कस किया था, I guess anganwadi centre वगैरह जो हमने पढ़ा था उसमें भी इसको दिखाया है। तो कुछ ऐसा दिखता है आपका सॉल्टर स्केल। उसके बाद इंपॉर्टेंट है स्किन फोल्ड थिकनेस। तो स्किन फोल्ड थिकनेस से भी आप देख सकते हो कि भैया न्यूट्रिशन स्टेटस लोगों का कैसा है। देखो हाइट और वेट से तो आप देखते हो कि भैया कोई बच्चा कुपोषण की तरफ तो नहीं जा रहा है, हाइट ठीक से बढ़ रही है कि नहीं, वजन ठीक से बढ़ रहा है कि नहीं, एकदम से बहुत कम तो नहीं हो गया, ये दो तो आपको याद रहते हैं। उसके बाद वाला स्किन फोल्ड थिकनेस से भी आप एक्चुअली नाप सकते हो कि भैया न्यूट्रिशन स्टेटस कैसा है। और स्किन फोल्ड थिकनेस नापने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं हम, हर्पेंडीन कैलिपर का। ये कुछ इस तरह से दिखता है हर्पेंडीन कैलिपर। इसकी अलग-अलग साइट होती हैं, जैसे यहाँ पे स्कैपुला के पीछे नाप रहे हैं, और भी अलग-अलग जगह होती हैं। ये हम जब नॉन कम्युनिकेबल डिजीज पढ़ेंगे उसमें जब हम ओबेसिटी पढ़ेंगे ना, उसमें इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे। अभी एटलीस्ट नाम पता होना चाहिए और कैसा दिखता है ये पता होना चाहिए। तो ये कुछ ऐसा दिखता है आपका हर्पेंडीन कैलिपर, और ये स्किन फोल्ड थिकनेस नापने के लिए यूज होता है। समझ गए? ये दिख रहा है इसमें ऐसे दोनों के बीच में ऐसे स्किन को आप पिंच कर देते हो और फिर कितनी स्किन फोल्ड थिकनेस है यहाँ पे इसकी रीडिंग शो हो जाती है। ठीक, तो स्किन फोल्ड थिकनेस भी आप देख सकते हो न्यूट्रिशन स्टेटस के लिए। और सबसे आखिर में आता है मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस। और मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस नापने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, शाकिल्स टेप का। ये हमने पढ़ा था, याद है शाकिल्स टेप को हमने किसमें अच्छे से डिस्कस किया था? ये जो न्यूट्रिशन वाला हमारा चैप्टर है इसमें हमको प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन पीएम आया था, उसमें हमने मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस को अच्छे से डिस्कस किया है। आप चाहो तो इसका वीडियो देख सकते हो, वहाँ पे हमने बहुत अच्छे से देखा है कि भाई शाकिल्स टेप क्या होता है, कैसे उसको नापना है, कैसे मिड जो आर्म की मिड है वो कैसे लेंगे, तो ये मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस नापने के लिए शाकिर्स टेप यूज करते हैं। कैसे करते हैं वहाँ जाके आप देख सकते हो। ठीक, तो एंथ्रोपोमेट्रिक मेजर्स में ना ये सारी चीजें और इनके इंस्ट्रूमेंट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। नाम तो बहुत ईजी है, हाइट और वेट ले लो, स्किन फोल्ड थिकनेस ले लो, मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस ले लो। किससे नापते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइट के लिए स्टेडियोमीटर, लेंथ के लिए इन्फेंटोमीटर, वेट के लिए वेइंग मशीन तो है ही, बाकी बच्चों के लिए Salter scale, skin fold thickness के लिए हर्पेंडीन्स कैलिपर और मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस के लिए शाकिर्स टेप। ठीक, तो ये तो हो गई आपकी ए फॉर एंथ्रोपोमेट्री। अगला क्या था, B, B for biochemical test या बायोकेमिकल एंड लेबोरेटरी असेसमेंट्स। तो कौन-कौन से बायोकेमिकल टेस्ट हम लगाते हैं जिससे न्यूट्रिशन से रिलेटेड चीजों का पता रख सके, और कौन-कौन से लैब टेस्ट हम लगाते हैं जिससे, अ, इंसान के न्यूट्रिशनल स्टेटस का हम पता लगा सके। तो देखो, न्यूट्रिशन स्टेटस से रिलेटेड चीजों के हम टेस्ट लगाएँगे, जैसे कि अगर हमको देखना है विटामिन ए की डेफिशिएंसी तो नहीं हो गई है, तो हम क्या करेंगे, सीरम रेटिनॉल देख लेंगे। विटामिन के की डेफिशिएंसी तो नहीं है, ये आपको कोएगुलेशन वगैरह इन सब में काम आता है, तो हम इसके लिए प्रोथ्रोम्बिन टाइम देख लेंगे। उसके अलावा प्रोटीन कम तो नहीं हो गया शरीर में, प्रोटीन की कमी तो नहीं हो गई, इसके लिए हम सीरम एल्बुमिन लगा लेंगे। तो ये हो गए आपके कुछ बायोकेमिकल टेस्ट जो आप न्यूट्रिशन स्टेटस देखने के लिए लगा सकते हो। वैसे ही लेबोरेटरी टेस्ट भी कई होते हैं जो आप न्यूट्रिशन स्टेटस के लिए, अब आयरन की डेफिशिएंसी हो गई है कि नहीं, उसके लिए आप सीधा पहले तो हीमोग्लोबिन टेस्ट लगा लो, हीमोग्लोबिन कम होगा तो आप सस्पेक्ट कर सकते हो हाँ भैया आयरन भी कम हो रहा है। स्टूल एग्जामिनेशन आप कर सकते हो। स्टूल एग्जामिनेशन क्यों, कहीं कोई इंटेस्टाइनल इन्फेस्टेशन तो नहीं हो गया है, पैरासिटिक इन्फेस्टेशन तो नहीं हो गया, पेट में कीड़े वगैरह तो नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर पेट में कीड़े होंगे तो आगे जाके बच्चा माल न्यूट्रिशन की तरफ जा सकता है। तो आप स्टूल एग्जामिनेशन करके पता लगा सकते हो पेट में कीड़े वीड़े तो नहीं है, और क्योंकि फिर वो कुपोषण को आगे जाके रिजल्ट कर सकते हैं। ठीक, उसके अलावा यूरिन एल्बुमिन और यूरिन शुगर भी आप टेस्ट लगा सकते हो न्यूट्रिशन स्टेटस के लिए। ठीक, जो आपको प्रोटीन का, शुगर का ये सब पता चल जाएगा। यहाँ पे आपको कुपोषण किससे हो रहा है ये पता चल जाएगा। ऐसा तो नहीं कि पेट में कीड़े वगैरह है, हीमोग्लोबिन एस्टिमेशन से आपको आयरन वगैरह का पता चल जाएगा कि भैया ऐसा तो नहीं कि एनीमिया की तरफ जा रहा है इंसान, तो ये सब पता लगा सकते हो। ठीक, तो ये हो गए आपके कुछ बायोकेमिकल टेस्ट और लैब टेस्ट जो न्यूट्रिशनल स्टेटस से रिलेटेड है। ठीक, तो ये आपके सेकंड हो गया, ए फॉर एंथ्रोपोमेट्री हो गया, B for biochemical and laboratory test हो गया। अब तीसरा आता है, तीसरा कौन सा था, C, C for clinical examination. अब आप जांच करोगे लोगों की, एग्जामिनेशन क्लिनिकली एग्जामिन करोगे लोगों को और निकालने की कोशिश करोगे कुछ स्पेसिफिक साइन एंड सिम्टम्स जो कि आपको बता सकते हैं कि इसका न्यूट्रिशन स्टेटस खराब है, आ, इस विटामिन ए या विटामिन बी की डेफिशिएंसी हो रही है या आयोडीन की डेफिशिएंसी हो रही है, इस तरह से। जैसे अगर आप क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हो और आपको बिटेट स्पॉट मिलता है, बिटेट स्पॉट क्या होता है याद है, हमने विटामिन ए डेफिशिएंसी जब पढ़ी थी या हमने ज़ेरोप्थैल्मिया पढ़ा था, आप nutritionandhealth वाला चैप्टर खोलोगे उसमें विटामिन ए डेफिशिएंसी या ज़ेरोप्थैल्मिया वाला वीडियो है, उसमें जाके देख सकते हो। हमने अच्छे से डिस्कस किया है कि भैया ये पर्ली वाइट ट्रायंगुलर पैच हमको मिलता है, है ना। तो that is बिटेट स्पॉट जो हमको ज़ेरोप्थैल्मिया में मिलता है। तो अगर हमको बिटेट स्पॉट मिल रहा है क्लिनिकल एग्जामिनेशन में तो हम बोल सकते हैं हाँ भैया इसको विटामिन ए की डेफिशिएंसी हुई है। तो एक तरह से आपने न्यूट्रिशन स्टेटस पता कर लिया उसका। उसके अलावा आप नी जर्क और एंकल जर्क हम करते थे ना, याद है हम फर्स्ट ईयर में हमने सब सीखा था, ऐसे भी कर सकते हैं, या उसको बिठा के टांग ऐसे उसके घुटने के नीचे लटका दी, फिर हम नी जर्क करते थे, या हम ऐसे एंकल जर्क करके देखते थे। तो अगर ये नहीं हो रहा है या हमको नी जर्क एंकल जर्क नहीं मिल रहा है, ये किसमें नहीं मिलता है, ये हमको बेरी बेरी में नहीं मिल सकता है। तो हम बता सकते हैं कि भैया विटामिन बी की डेफिशिएंसी हो रही है यहाँ पे, तो नी जर्क और एंकल जर्क हम क्लिनिकली एग्जामिन करके देख सकते हैं। अगर नहीं मिल रहा है तो बोल सकते हैं हाँ भैया न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है, बेरी बेरी है, विटामिन बी की डेफिशिएंसी है। उसके अलावा हम थायराइड ग्लैंड का एग्जामिनेशन कर सकते हैं। अगर हमको इनलार्जमेंट ऑफ थायराइड ग्लैंड मिल रही है तो हम क्या बोल सकते हैं, हाँ भैया एंडेमिक गॉइटर है, या फिर हम कह सकते हैं कि भैया आयोडीन डेफिशिएंसी डिसऑर्डर है, आयोडीन की कमी हो रही है। तो इस तरह भी हम न्यूट्रिशन स्टेटस का पता लगा सकते हैं लोगों का। ठीक, तो न्यूट्रिशनल स्टेटस या nutritionalassessmentmethods में एक और जो जुड़ जाएगा वो है आपका क्लिनिकल एग्जामिनेशन। तो ये सारे क्लिनिकल फीचर्स आप देख सकते हो पेशेंट्स में या लोगों में मिल रहे हैं कि नहीं। ठीक है, तो ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया। अगला आता है डी। तो डी से क्या होगा, डी से होगा डाइटरी इंटेक असेसमेंट। अब डाइटरी इंटेक असेसमेंट में ना तीन चीजें हैं। देखो, एक तो ऐसा है कि आप जाके सीधा ही पूछ लो, ओरल क्वेश्चनियर मेथड है, सीधा जाके पूछ लो कि भैया पिछले 24 घंटे में क्या खाया था, पहला है। ठीक, उसके अलावा है कि आप गए हो वहां पे न्यूट्रिशन स्टेटस चेक करने के लिए, तो सुबह सुबह चले जाओ और ये देख लो कि भैया क्या क्या खाना पक रहा है। तो आपने देख लिया कि क्या क्या खाना पक रहा है, तो जैसे उसको आपने क्या कर लिया, उसका आपने वजन ले लिया कि भैया इतनी सब्जियां हैं, इतने फल हैं, इतना अनाज है, उन सब का आपने वजन कर लिया, वजन करके देख लिया और बता दिया कि हाँ भैया एक दिन में इनके यहाँ इतना खाना बनता है। या तो आपने वेमेंट ऑफ रॉ फूड कर लिया, कच्चा खाना को वजन ले लिया, या अगर आप मान लो थोड़ा सा लेट हो गए हो, खाना बन चुका है, तो वेमेंट ऑफ कुक फूड भी कर सकते हो, यानी कि जो खाना बन चुका है उसका वजन ले लो।
तो आप बता सकते हो कि हाँ भैया इनके यहाँ इतने वजन का ये ये खाना था जो बना हुआ था, उसके हिसाब से इतना ये पर डे खाते हैं। तो वेमेंट ऑफ, तो कौन कौन सी तीन प्रोसीजर हैं आपके पास? पहला तो कच्चे खाने का वजन ले लो, दूसरा पके हुए खाने का वजन ले लो, और तीसरा कच्चा खाना पका हुआ खाना कुछ भी नहीं है, पता चला कि उनने पूरे खा लिया, आप रात में गए हो, तो आप क्या बोलोगे कि भैया पिछले चौबीस घंटे में क्या खाया था ये बता दो। That is oral question method. ठीक, तो याद रखना वेमेन ऑफ रॉ फूड, यानी कि अगर आप सुबह सुबह मान लो अर्ली मॉर्निंग आप पहुंच गए तो आपको खाना वहां पे बना हुआ नहीं मिलेगा, अभी खाना बनने की तैयारी हो रही होगी, तो आप बढ़िया जो भी खाना बन रहा है, कच्चा खाना जो रखा हुआ है, सब्जियां वगैरह अनाज वगैरह, वो सबको आप वजन ले लो। ठीक, और मान लो थोड़ा सा लेट हो गए हो, दोपहर में पहुंचे हो, खाना बन चुका है, तब आप कुक्ड फूड का वजन ले लो। ठीक है, और मान लो अगर आप रात में पहुंचे हो और क्या कहते हैं उनको नहीं आपको कुछ मिल रहा है, तो फिर आप ओरल क्वेश्चनियर मेथड यूज कर सकते हो। अब इन तीनों को समझते हैं क्या है। पहले तो समझ गए ना, रॉ फूड कच्चा खाना आपने पूरा ले लिया, मगर अगर dietarycycle पे आपको सवाल पूछे कि भैया dietarycycle क्या होता है, तो उसका मतलब क्या है, जब आप लगातार सात दिन तक लोगों के घरों में जाते हो और वहां जाके जो भी खाना वहां रोज बनता है उसको वजन लेके उसका असेसमेंट करते हो, जैसे कि मंडे को गए तो ये ये चीजें बन रही हैं, ट्यूसडे को ये चीजें, वेडनेसडे को गए, फिर थर्सडे को गए, फिर फ्राइडे को गए, फिर सैटरडे को गए, फिर संडे को गए। हफ्ते में सात दिन तक आप लगातार गए, रोज अर्ली मॉर्निंग चले गए, रोज जाके आपने वहां पे जो रॉ फूड या कच्चा खाना था उसको आपने वजन वगैरह ले लिया, तो उसके थ्रू आप बोल सकते हो कि भैया इनकी dietarycycle आपने चेक कर ली है। dietarycycle क्या होती है, जब आप लगातार सात दिन तक जाके वहां पे जो रॉ फूड है या कच्चा अनाज और खाना है उसका वजन लेते हो और उससे एस्टिमेट लगाते हो उनका न्यूट्रिशन स्टेटस का, तब आप कहते हो कि आपने इनकी dietarycycle चेक कर ली। ठीक, तो that is dietary cycle. Weighment of cook food तो ठीक है कि भाई जो खाना बन चुका है, जो अब बस डायरेक्टली आपको कंज्यूम करना है या डायरेक्टली खाना है, उसका वजन आपने लेके देख लिया। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट जो है ना ओरल क्वेश्चन मेथड, इसमें आप क्या करते हो, आप इसको ना दूसरा नाम पता क्या है, इसका नाम है twenty four hour recall method. बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाइवा के लिए। Twenty four hour recall method में क्या करते हो, आप जाके उनसे पूछते हो कि भैया पिछले चौबीस घंटे में आपने क्या क्या खाया था ये बता दो। ठीक, तो भाई वो बता देते हैं याद कर करके कि भैया मैंने नाश्ते में ये खाया था, मैंने लंच में ये खाया था, मैंने इवनिंग स्नैक में ये लिया था, मैंने डिनर में ये लिया था। तो ऐसे आप twenty four hour recall method से पूछ सकते हो। और ज़्यादातर जो सर्वे वगैरह होते हैं ना, तो आ, उसमें 24 hour recall method का बहुत इस्तेमाल होता है, तो इसको याद रखना, ये वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और dietarycycle वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो डाइटरी इंटेक असेसमेंट मेथड समझ गए कौन कौन सी है। पहले तो आपने कच्चा खाने का वजन ले लिया, दूसरा आपने पके खा पके हुए खाने का वजन ले लिया, तीसरा आपने ओरल क्वेश्चनियर मेथड जाके उनका इंटरव्यू ले लिया, सवाल पूछ लिए, जिसको दूसरा नाम क्या कहते हैं, 24 hour recall method. ठीक, तो ये तो हो गए आपके तीन। पर ना यहाँ पे एक छोटा सा कंफ्यूजन होता है, वो होता है जब आपसे dietarycycle पूछी जाती है ना, तो कई बार आप जवाब में रॉ फूड की जगह आप बोल देते हो कि जो पका हुआ खाना है या कुक्ड फूड है उसको आप लगातार सात दिन तक जाके चेक करते हो, वजन लेते हो, और वो dietarycycle में आता है। नहीं भैया, रॉ फूड है। तो इसको याद कैसे करेंगे कि dietarycycle में रॉ फूड को हम सात दिन तक चेक करते हैं। तो देखो dietarycycle, साइकिल है ये, ये है साइकिल, ऐसे होता है ना साइकिल, ये स्पेलिंग होती है ना साइकिल, ठीक है। तो साइकिल में क्या आ रहा है, का, तो क से क्या होता है, क से होता है कच्चा, तो कच्चा खाना, रॉ फूड हो गया। तो क आ रहा है आपके साइकिल में क आ रहा है और कच्चा में भी क आ रहा है। साइकिल, साइकिल के क से कच्चा, कच्चा मतलब रॉ फूड। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि dietarycycle में हम सात दिन तक कच्चे खाने को या रॉ फूड को जाके वजन लेते हैं और उस तरह से हम चेक करते हैं कि उनकी dietarycycle क्या है या न्यूट्रिशनल असेसमेंट उनका चेक करते हैं। समझ गए? तो ये तीन थे आपके डाइटरी इंटेक असेसमेंट में, और इसमें dietarycycle और 24 hour recall method बहुत इंपॉर्टेंट है वाइवा के लिए। ठीक, तो ये तो हो गया ए बी सी डी चार। डी के बाद क्या आएगा, A B C D E, पांचवा आएगा ई। ई फॉर क्या पढ़ा था हमने, इकोलॉजिकल फैक्टर्स। अब यार इकोलॉजिकल फैक्टर्स में क्या क्या आएगा, इकोलॉजी मतलब क्या, इकोलॉजी का मतलब होता है हमारे आसपास का वातावरण। तो हमारे आसपास की कौन-कौन सी चीजें होती हैं जो हमारा न्यूट्रिशनल स्टेटस खराब कर सकती हैं या लोगों को कुपोषण या माल न्यूट्रिशन की तरफ ले जा सकती हैं, तो वो सारे इकोलॉजिकल फैक्टर्स असेसमेंट में आएंगे, इकोलॉजिकल फैक्टर्स में आएंगे। तो पहला तो उसमें आ जाएगा सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स। अब सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स में क्या क्या आ जाएगा, देखो फैमिली साइज, इनकम और कल्चरल पैटर्न्स, ये सभी चीजें इफेक्ट कर सकते हैं इंसान के न्यूट्रिशन स्टेटस को। कैसे, देखो अब फैमिली साइज अगर छोटी है, ठीक है, अगर छोटी फैमिली साइज है, सिर्फ चार चार या तीन लोग हैं, मतलब पापा मम्मी हैं और दो बच्चे हैं, तो कम पैसों में भी सबको भरपूर मात्रा में पोषण मिलेगा, न्यूट्रिशन स्टेटस ठीक रहेगा। वहीं अगर बहुत सारे बच्चे हैं, मान लो पाँच छह बच्चे हैं और बूढ़े भी हैं घर में, जबकि कमाने वाले बस वही एक या दो हैं, तो बट ऑब्वियसली फैमिली साइज बढ़ जाएगा, तो न्यूट्रिशनल स्टेटस अगर प्रॉपर कमाई नहीं हो रही है, थोड़े कम पैसे हैं, तो बट ऑब्वियसली न्यूट्रिशनल स्टेटस में भी इफेक्ट पड़ेगा बच्चों के और लोगों के, ठीक है। और सेम चीज हो जाती है इनकम के लिए कि भैया इनकम भी वही है कि अगर इनकम अच्छी खासी है तब तो ठीक है, लेकिन अगर इनकम कम हो गई तो कई बार ऐसा होता है कि न्यूट्रिशन स्टेटस मेंटेन नहीं कर पाते हैं, ठीक, तो वो भी इफेक्ट कर सकता है, वो भी सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स में आ जाएगा। इनफैक्ट एक और चीज होती है, कल्चरल पैटर्न्स भी इफेक्ट करते हैं लोगों के न्यूट्रिशन स्टेटस को। इनफैक्ट ये बहुत अच्छा टॉपिक था, cultural factors affecting health and cultural factors for health and diseases. ये टॉपिक हमने पढ़ा था मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाले चैप्टर में। तो मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाले प्लेलिस्ट खोलोगे, उसमें cultural factors affecting health and disease वाला बहुत मजा आएगा ये वाला टॉपिक पढ़ने में, इसको देख लेना, उसमें सारे कल्चरल पैटर्न्स पढ़ाए हुए। कुछ एग्जाम्पल अगर मेरे को देने हैं कल्चरल पैटर्न्स के, तो आ, कई लोगों के अलग अलग कल्चर्स में कई ऐसी चीजें होती हैं जो न्यूट्रिशन स्टेटस को बिगाड़ भी सकती हैं। मैं नहीं बोल रहा बिगाड़ेंगी ही, पर बिगाड़ सकती हैं। जैसे कई लोग सिर्फ वेजिटेरियंस होते हैं, अब वेजिटेरियंस हैं तो कई जो नॉनवेज के थ्रू आपको न्यूट्रिशन मिलना है वो उन लोगों को नहीं मिल पाता है, उस वजह से जो वेजिटेरियंस होते हैं उनमें कुछ डेफिशिएंसी हो जाती है। मैं नहीं बोल रहा कि वेजिटेरियन होना गलत है, वेज नॉन वेज सब अपनी अपनी जगह ठीक है। What matters यहाँ पे जो थ्योरेटिकल है वो पार्ट बता रहा हूँ कि भैया वेजिटेरियंस में कई चीजों की डेफिशिएंसी हो जाती है जो कि आपको सिर्फ नॉन वेज फूड से मिल सकती है, तो एक वो हो गया। सेकंड कल्चरल पैटर्न्स में होता है कि कई जगह पे ऐसा होता है कि जैसे कि पपाया, अब जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उसको पपाया खाने को मना कर देते हैं कि भैया इसमें अबॉर्टिवेंट्स होते हैं, अबॉर्शन हो जाएगा, मत खाओ। या फिर आ, कई बार जो प्रेग्नेंट लेडी होती हैं उनको बोलते हैं कि इसको ज्यादा मत खिलाओ वरना जो बेबी है वो बहुत बड़ा पैदा होगा तो डिलीवरी में प्रॉब्लम हो जाएगी। इस तरह के इनफैक्ट प्रेगनेंसी में कई बार कई कल्चर्स में ऐसा बोलते हैं कि भैया वो जो माँ का पहला दूध होता है ना, जिसको हम क्या कहते हैं कोलेस्ट्रम, वो उसको बहा दो, वो अच्छा नहीं होता है बच्चे के लिए। भैया वो तो जड़ी बूटी होता है, मतलब वो तो सबसे अच्छा होता है, कोलेस्ट्रम को तो सबसे अच्छा कहा जाता है। तो कई कल्चर्स में अलग अलग पैटर्न्स होते हैं जो बच्चों को या लोगों को न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी या न्यूट्रिशनल स्टेटस खराब कर सकते हैं, तो वो सारे टॉपिक्स आपको कल्चरल पैटर्न्स में मिल जाएंगे। ठीक, तो कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे थ्योरेटिकल है, मैं नहीं बोलता कि प्रैक्टिकली क्या सही क्या गलत, बट थ्योरेटिकल चीजें हैं ये, तो ऐसा थ्योरी आप याद कर सकते हो। ठीक, तो ये हो गया सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स। फिर आता है हेल्थ सर्विसेज। यार किसी जगह पे हेल्थ सर्विसेज अगर अच्छी हैं तो बट ऑब्वियसली वहां के लोगों का न्यूट्रिशन स्टेटस भी अच्छा होगा। ये कैसे हम बता सकते हैं भाई? देखो हेल्थ सर्विसेज अच्छी हैं तो जो प्रोग्राम्स चला रही हैं सरकार वो भी अच्छे से काम कर रहे होंगे, जैसे कि फीडिंग प्रोग्राम। फीडिंग प्रोग्राम में कौन कौन सा आ जाएगा, जैसे कि मिड डे मील प्रोग्राम है या फिर पोषण अभियान है। ये दोनों चीजें आप बच्चों का न्यूट्रिशनल स्टेटस मेंटेन करके रखती हैं। अब अगर ये फीडिंग प्रोग्राम अच्छे से चल रहे हैं तो बट ऑब्वियसली वहां के बच्चों का न्यूट्रिशनल स्टेटस अच्छा होगा। वैसे ही जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, जैसे नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के तहत अगर बच्चों को टीके समय से लग रहे हैं, खासकर अगर मीजल्स वगैरह का टीका टाइम से लग रहा है, तो बट ऑब्वियसली आगे जाके बच्चों में विटामिन ए की डेफिशिएंसी वगैरह भी नहीं मिलेगी। तो इस तरह से फीडिंग प्रोग्राम और इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम अच्छे से हो रहे हैं कि नहीं, हेल्थ सर्विसेज वहाँ बच्चों को अच्छे से मिल रही है कि नहीं, ये भी एक मेजर रोल प्ले करते हैं ये करने के लिए कि भैया वहां के लोगों का न्यूट्रिशनल स्टेटस कैसा रहेगा। तो इकोलॉजिकल फैक्टर्स असेसमेंट में हेल्थ सर्विसेज भी इंपॉर्टेंट रोल है। ठीक, उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है कंडीशनिंग इन्फ्लुएंसेस। कंडीशनिंग इन्फ्लुएंसेस का मतलब क्या होता है कि कई ऐसी कंडीशंस होती हैं जो लोगों की हेल्थ को इन्फ्लुएंस करती हैं और उनको माल न्यूट्रिशन की तरफ ले जाती हैं या उनका न्यूट्रिशन स्टेटस खराब कर सकती हैं। तो ऐसी कोई कंडीशनिंग इन्फ्लुएंसेस तो नहीं है, ये भी आपको चेक करना है। जैसे कि पैरासिटिक इन्फेस्टेशन, भाई पेट में कीड़े ईड़े तो नहीं है, क्योंकि पेट वगैरह में कीड़े होंगे तो बट ऑब्वियसली बच्चा कुपोषण की तरफ चला जाएगा। या फिर कोई बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन तो नहीं है जो आगे जाके माल न्यूट्रिशन को प्रेसिपिटेट कर सके। तो आपको जाके वहां चेक करना है कि भैया कोई पैरासिटिक बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन तो नहीं है वहां के लोगों में या खासकर बच्चों में, जो कि आगे जाके कुपोषण को बढ़ावा दे। तो कंडीशनिंग इन्फ्लुएंसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो इसमें कंडीशनिंग इन्फ्लुएंसेस में कुछ नहीं, आपको वो कंडीशंस बतानी है जो इन्फ्लुएंस करा सकती हैं या आगे जाके बढ़ावा दे सकती हैं कुपोषण को। ठीक, और सबसे आखिरी में आती है फूड बैलेंस शीट। अब यार इस पे तो अलग से एक वीडियो बन सकता है, लेकिन हमको एक्चुअली सिर्फ एग्जांपल के तौर पे याद रखना है कि फूड बैलेंस शीट में हम करते क्या है, कुछ नहीं, हम एक्चुअली पूरी की पूरी शीट बनाते हैं, अलग अलग तरह की होती है फूड बैलेंस शीट में। एक एग्जांपल छोटा सा ये है कि भैया आपने पूरी फूड बैलेंस शीट बना ली, आपने मेन जो तीन चीजें हैं वो देख ली कि भाई कितनी कैलोरी, कितना प्रोटीन और कितना फैट इंटेक कर रहे हैं एक दिन में। तो आ, आप दोनों चीजें देखते हो कि टोटल कैलोरीज कितनी ले रहे हैं सीरियल्स के थ्रू, फिर आप रूट्स जैसे कि आलू वगैरह, ट्यूबर्स वगैरह, फिर शुगर के थ्रू कितनी जा रही हैं, दाल वगैरह के थ्रू, नट्स वगैरह के थ्रू, सब्जियां कितनी ले रहे हैं, कितनी कैलोरीज, कितनी प्रोटीन, कितना फैट मिल रहा है उससे, फलों से, उसके अलावा अगर नॉन वेज खाते हो या मिल्क प्रोडक्ट खाते हो तो उनसे कितना कैलोरी, प्रोटीन, फैट मिल रहा है, और ऑयल वगैरह, घी वगैरह कितना ले रहे हैं। तो और फिर आखिरी में टोटल आप निकाल लेते हो कि भैया टोटल कैलोरी कितनी ली उसमें, और टोटल प्रोटीन कितना लिया, टोटल फैट कितना कंज्यूम हुआ, उसमें से कितना प्रतिशत किस किस ने दिया, सीरियल्स से कितना मिला, पल्सेस से कितना मिला, फ्रूट से कितना मिला, नट्स से कितना मिला। तो ये सारी चीजें इस तरह से आप पूरी एक फूड बैलेंस शीट बना सकते हो। जस्ट एक एग्जांपल है, बहुत अलग अलग तरह के बनते हैं। जस्ट एक एग्जांपल की फूड बैलेंस शीट के थ्रू भी आप लोगों का न्यूट्रिशनल स्टेटस चेक कर सकते हो, न्यूट्रिशनल असेसमेंट कर सकते हो। ठीक, तो ये इकोलॉजिकल फैक्टर्स में एक एग्जाम्पल हो गया। तो ये हो गया आपके कुछ इकोलॉजिकल फैक्टर्स के असेसमेंट की, socio economic factors, health services, conditioning influences और फूड बैलेंस शीट। ठीक, तो इसमें अलग अलग होती है। In fact food balance sheet में आप उस जगह की फूड बैलेंस शीट बना सकते हो कि वहां पे कितना अनाज मिल रहा है, वो कितना अनाज आ रहा है, उसमें से कितना अनाज लोगों को मिल रहा है, कितना अनाज वेस्ट हो रहा है। बहुत सारी अलग अलग तरह की फूड बैलेंस शीट होती है। जस्ट एक एग्जाम्पल है। तो ये हो गया आपका पांचवा। तो हमने कौन कौन से कर लिए, A B C D E. E के बाद क्या आता है, एफ। तो एफ से हमने क्या था, फंक्शनल इंडिकेटर्स। अब ना कई फंक्शनल इंडिकेटर्स हैं जो हमको बता सकते हैं कि इन इन स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट्स की कमी से ये सारे फंक्शंस खराब हो सकते हैं। जैसे कैपिलरी फ्रेजिलिटी, जो छोटी छोटी कैपिलरीज होती हैं वो फ्रेजाइल हो जाए, उनकी फ्रेजिलिटी चेक करने के लिए हम टेस्ट लगाते हैं, अलग अलग होते हैं, टॉर्निक्वेट टेस्ट वगैरह वो सब करते हैं। लेकिन अगर हमको पॉजिटिव वगैरह मिल रहे हैं तो हम क्या बोलेंगे, हाँ भैया विटामिन सी की कमी हो रही है। ऐसे ही प्रोथ्रोम्बिन टाइम हम निकालते हैं, प्रोथ्रोम्बिन टाइम वगैरह कम हो रहा है तो हमको पता रहता है कि भैया विटामिन के का इंपॉर्टेंट रोल होता है कोएगुलेशन में, तो विटामिन के की कमी के लिए। ऐसे ही अगर आपको स्पर्म काउंट चेक करते हो, अगर आपको उसमें कमी मिल रही है तो आप बोल सकते हो कि भैया जिंक ज्यादा खाओ, जिंक की डेफिशिएंसी हो रही है। वैसे ही अगर आप नर्व कंडक्शन टेस्ट लगाते हो और उसमें आपको सही चीज नहीं मिल रही होती तो आप बोलते हो भैया विटामिन बी ट्वेल्व खाओ भैया, नर्व कंडक्शन भी कम हो रहा है। ऐसे ही डार्क अडॉप्टेशन हमने पढ़ा था ना कि भैया नाइट ब्लाइंडनेस वगैरह हमने पढ़ा था विटामिन ए डेफिशिएंसी में, तो नाइट ब्लाइंड डार्क अडॉप्टेशन अगर अच्छे से नहीं कर पा रहा है इंसान तो हम बोलते हैं भैया विटामिन ए की कमी हो रही है इसको। तो ये सारे कुछ फंक्शनल इंडिकेटर्स हैं जो आपको एग्जाम्पल के तौर पे याद होने चाहिए। तो कैपिलरी फ्रेजिलिटी के लिए विटामिन सी, प्रोथ्रोम्बिन, तो प्रोथ्रोम्बिन टाइम तो आपको पता है कोएगुलेशन के लिए के है ये आपके पास, का for coagulation, का फॉर के। स्पर्म काउंट है आपका तो आ, उसके लिए जिंक है ये आपका, तो ये है आपका एस, तो एस को आप उल्टा कर दो तो बन जाएगा जेड, तो स्पर्म काउंट के लिए जिंक, और ये है आपका सी फॉर कैपिलरी, तो विटामिन सी। ऐसे भी याद कर सकते हो, है ना।
वैसे ही नर्व कंडक्शन हो जाएगा, डार्क अडॉप्टेशन हो जाएगा, तो यहाँ पे डार्क एडॉप्टेशन, इसमें कितने सारे ए हैं, तो आपको विटामिन ए से याद हो जाएगा। हालाँकि डार्क अडॉप्टेशन हम विटामिन ए डेफिशिएंसी में पढ़ चुके हैं, तो इसको याद करने की जरूरत। तो कुछ ट्रिक्स हैं जिनके थ्रू आप याद कर सकते हो, ठीक। तो फंक्शनल इंडिकेटर्स में आपके ये सारी चीजें आ जाएँगी। सबसे आखिरी में क्या आएगा, हमने क्या कहा था, ए से शुरू होता है तो ए का उल्टा कर दो तो वी बन जाता था, तो वी फॉर वाइटल स्टैटिस्टिक्स। अब वाइटल स्टैटिस्टिक्स में आप देख सकते हो कि भैया मॉर्टेलिटी, कितनी मृत्यु हुई न्यूट्रिशन से रिलेटेड कॉजेज से, कितनी मॉर्बिडिटी, कितनी बीमारियाँ हो रही हैं न्यूट्रिशन से रिलेटेड बीमारियाँ कितनी हो रही हैं, ये सारी चीजें आप चेक कर सकते हो। अब मॉर्बिडिटी में बहुत सारी बीमारियाँ, कौन सी बीमारियाँ, तो भाई आ, जैसे कि न्यूट्रिशन से रिलेटेड अभी तक हम बहुत सारी बीमारियाँ पढ़ चुके हैं, उन्हीं के नाम लिख सकते हो, जैसे प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन उस जगह पे तो नहीं मिल रहा है, न्यूट्रिशनल एनीमिया वगैरह तो नहीं मिल रहा है वहाँ पे, ज़ेरोप्थैल्मिया तो नहीं मिल रहा है वहाँ पे, एंडेमिक गॉइटर तो नहीं है वहाँ पे, ये सारी बीमारियों को आप चेक कर सकते हो और इनके स्टैट्स निकाल के देख सकते हो, ये भी nutritionalassessmentmethods में आ जाएगा, ठीक। तो इतनी चीजें आपको nutritionalassessmentmethods में पता होनी चाहिए, ठीक। अगर मैं बात करूं सवाल की तो भाई साहब थ्योरी में तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधा आ जाता है कि इन्यूमरेट करो nutritionalassessmentmethods को, ये आपको शॉर्ट नोट या वेरी शॉर्ट नोट में आ सकता है। उसके अलावा आपको लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ सकता है कि इन्यूमरेट करो न्यूट्रिशनल असेसमेंट मेथड को और सबको डिस्क्राइब करो, तो आपको ये बताते आना चाहिए न्यूट्रिशनल असेसमेंट मेथड को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है थ्योरी के लिए। भाई साहब वाइवा के लिए तो उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि इसमें ना छोटे-छोटे बहुत सारी चीजें हैं पूछने के लिए। पहले तो आपसे सीधे ही पूछ लेते हैं कि भैया nutritionalassessmentmethods कितनी होती हैं, तो सात होती हैं, कौन-कौन से होती हैं, तो उनके नाम बता दो, तो वही आप बता दोगे A B C D E F V करके, है ना, मतलब उनके सामने मत बोलना। ए ये पता मैंने वाइवा जब मैं लेता हूँ ना तब मैंने भी देखा है कि बेटा चलो बताओ न्यूट्रिशन असेसमेंट मेथड, तो आप क्या बोलते हो, हाँ sir A B C D, दादा ए बी सी डी तुमको याद करने के लिए है ना, आप उन लोग को याद करने के लिए। एग्जामिनर के सामने ए बी सी डी नहीं बोलना है, एग्जामिनर के सामने बोलना है एंथ्रोपोमेट्री, बायोकेमिकल, क्लिनिकल, ये सब बोलना है, है ना। तो पहले तो वाइवा का क्वेश्चन। सेकंड वाइवा में पूछ लेते हैं डाइट सर्वे का मतलब क्या होता है, तो आपकी हवाइयां उड़ जाती है, जे का हो गया, अरे कछु नहीं हुआ, डाइट सर्वे का मतलब होता है डाइटरी इंटेक का असेस करना, ठीक। तो वाइवा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब ना वाइवा के लिए यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, एंथ्रोपोमेट्रिक मेजर्स करने हैं आपको, तो किस किस से, तो आपसे पूछ लेते हैं वेट लेना है तो किससे लोगे, तो तुम बोलते हो सर वेइंग मशीन। दादा वो तो बच्चे बच्चे को, ठेले वाले को ही पता होगा कि भैया वजन लेने के लिए वेइंग मशीन का इस्तेमाल, सॉल्टर स्केल छोटे बच्चों के लिए। ऐसे ही वाइवा में पूछ लिया जाता है कि भैया लेंथ किससे नापते हैं, तो लेंथ नापते हैं इन्फेंटोमीटर। हाइट किससे नापते हैं, तो स्टेडियोमीटर। ये भी वाइवा के लिए important question. Skin fold thickness के लिए हर्पेंडिन कैलिपर और मिड अपर आर्म सर्कमफ्रेंस के लिए शाकिस टेप। ये सभी वाइवा में पूछे जाते हैं। इनफैक्ट आपको स्पॉटिंग में भी, स्पॉट्स में भी ना हर्पेंडिन कैलिपर रख दिया जाता है, शाकिस टेप रख दिया जाता है, इन्फेंटोमीटर अगर आपके यहाँ है तो वो भी रख सकते हैं, या सॉल्टर स्केल भी रख सकते हैं। तो स्पॉट्स के रूप में भी इनको याद रखना वाइवा के अलावा। ठीक, उसके अलावा वाइवा के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आता है कि भैया dietarycycle, dietarycycle आपसे वाइवा में सीधा पूछ लिया जाता है। dietarycycle का मतलब बताओ और 24 hour recall method का मतलब बताओ। तो ये वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक, तो ये तो हो गया आपके वाइवा के क्वेश्चन। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे हमारे नोट्स और स्लाइड्स में वो सभी एमसीक्यूज हैं। तो एक क्वेश्चन तो मेरे को ये मिला था कि भैया dietarycycle क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, क्योंकि इसमें आप कंफ्यूज होते हो कि कच्चा खाना नापना है कि पका हुआ खाना। तो क्या कच्चा खाना नापना है, वजन लेना है सात दिन तक, तो ये आपको एमसीक्यू एक आ चुका है, तो इसको याद रखना। ठीक, इसके अलावा जो एमसीक्यू आपको आ सकता है वो एक तो इमेज बेस्ड क्वेश्चन आपको एमसीक्यू में आते हैं, तो सीधा सीधा ये इन्फेंटोमीटर का या स्टेडियोमीटर का या सॉल्टर स्केल का या आपको हर्पेंडिन कैलिपर का या शाकिस टेप, इनकी डायरेक्ट इमेज आ सकती है और एमसीक्यू आपसे पूछ सकते हैं कि भाई ये किस चीज को नापने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो ये तो एक मिल सकता है। उसके अलावा ना nutritionalassessmentmethods पे आपको एमसीक्यू आ सकता है कि ये सभी इनमें से कौन सी नहीं है। तो कई बार आपको एंथ्रोपोमेट्रिक तो याद रहती है, आप ना vital statistics, functional indicators, ecological factors, इनमें कंफ्यूज हो जाते हो कि भैया ये थोड़ी होंगी, तो ये भी होती हैं, तो इस पे भी एक एमसीक्यू आ सकता है आपको। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको nutritionalassessmentmethods में पता ही होनी चाहिए। Thank you.